नमस्कार दोस्तों, आज के Learning वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे एक सिंपल, बहुत ही सिंपल OTM writing strategy जो कि आप expiry के दिन इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे यहाँ काफ़ी बार कमेंट्स में देखने को मिलता है कि आपकी जो कुछ स्ट्रेटजीज़ हैं वो कॉम्प्लेक्स हैं, लेकिन दोस्तों मैं समय समय पे आपके साथ सिंपल टेक्निक्स, सिंपल ट्रिक्स या सिंपल स्ट्रेटजीज शेयर करता रहता हूं, ताकि अगर आप एनालिसिस करने में इतने ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं हैं तो इन सिंपल स्ट्रेटजीज़ की सहायता से आप बहुत आसानी से अपना एनालिसिस केवल कुछ मिनटों के अंदर कर सकते हैं। और ये एनालिसिस लॉजिक पे आधारित होता है। यहाँ पे कोई भी ब्लाइंड, जो हम जिसको कह लीजिए कि ब्लाइंड कोई भी स्ट्रेटजी फॉलो नहीं करते। तो दोस्तों OTM writing में एक सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि इसका प्रीमियम मॉर्निंग में तो ज़्यादा होता है, लेकिन इसका प्रीमियम जैसे जैसे expiry डे नीचे, जिसको कह लीजिए कि expiry के नज़दीक या क्लोजिंग के नज़दीक जाता जाता है, तो वहाँ पे प्रीमियम कम होता जाता है। तो आपने देखा होगा काफ़ी लोग केवल 10 पैसे 20 पैसे के लिए ऑप्शन को राइट करते हैं, लेकिन यहाँ पे आप इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा तभी उठा सकते हैं जब आप मॉर्निंग सेशन में आप यहाँ पे अगर ऑप्शन राइट कर दें OTM, तो अगर आप ज़्यादा फार OTM करेंगे वहाँ भी आपको नुकसान होगा। तो हमें एक रेंज फाइंड आउट करनी होती है। बेसिकली जो भी OTM writing strategies होती हैं उनका एक सिंपल लॉजिक होता है कि वहाँ पे वॉलेटिलिटी कितनी हो सकती है मार्केट में और मार्केट की रेंज कितनी हो सकती है, ये हमें पता लगाना ज़रूरी है। और अगर ये पता लगाने में देर हो जाए मार्केट ओपन होने के बाद, तो वहाँ पे हम जिसको कह लीजिए कि हमारा मुनाफा नेग्लिजिबल होगा, क्योंकि मार्जिन इस समय 100% रिक्वायर्ड है। तो यहाँ पे हमें मॉर्निंग में जैसे ही मार्केट ओपन हो उस समय हमें अगर निर्णय लेने का मौका मिले तो हम वहाँ पे अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं OTM writing के द्वारा। तो दोस्तों ये जो स्ट्रेटजी मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये बेसिकली डायरेक्शनल एग्नोस्टिक है। यहाँ पे मार्केट की दिशा कुछ भी रहे उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हमारा लॉजिक जो है वो सही होना चाहिए। तो अगर आप नॉन डायरेक्शनल ट्रेडर हैं और OTM में ऑप्शन राइट करते हैं तो ये स्ट्रेटजी आपके काफ़ी ज़्यादा काम आएगी। तो दोस्तों यहाँ पे इस स्ट्रेटजी के लिए हमें जिस डेटा की आवश्यकता पड़ेगी वो हिस्टोरिकल इंडेक्स डेटा है, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। अगर आप इस लिंक को देखना चाहते हैं तो यहाँ पे हमारी जो Website है nitinbhatia.in, वहाँ पे आप राइट साइड पे देख सकते हैं यूजफुल इन्फो के अंदर free Excel sheets and important links. तो यहाँ पे ये लिंक मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। तो दोस्तों ये लिंक आपको मिलेगा 70 फाइव नंबर पे हिस्टोरिकल इंडेक्स डेटा। और दोस्तों इस लिंक पे मैंने काफ़ी सारी अपनी फ्री एक्सेल शीट्स भी शेयर की हुई हैं। मनी फ्लो एनालिसिस जो फ्यूचर्स के डेटा का होता है उसकी एक्सेल शीट भी यहाँ अवेलेबल है। इसके अलावा जो सीक्रेट स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी है उसकी एक्सेल शीट भी अवेलेबल है और फंडामेंटल एनालिसिस की एक्सेल शीट भी यहाँ अवेलेबल है। ऑप्शन सेलिंग का एनालिसिस कैसे किया जाए उसकी एक्सेल शीट भी यहाँ पे अवेलेबल है। तो ये सारी एक्सेल शीट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप मान लीजिए यहाँ पे वेबसाइट के थ्रू इस लिंक पे नहीं जाना चाहते तो आप गूगल पे सिंपल सर्च करिए हिस्टोरिकल डेटा इंडेक्स, तो वहाँ पे आपको ये लिंक मिल जाएगा जो कि मैंने आपको अपनी स्क्रीन पे दिखाया है। तो दोस्तों ये डेटा लेने के बाद हमें यहाँ पे जिन कॉलम्स की आवश्यकता है वो ओपन और क्लोजिंग प्राइस, वो भी हिस्टोरिकल। तो बेसिकली हमें क्या करना है कि पिछली सात एक्सपायरी जो हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं पिछली सात एक्सपायरी का डेटा मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। पिछली जो सात एक्सपायरी हैं उनका डेटा हमें यहाँ पे चाहिए। अब मान लीजिए अगर मैं अगले हफ्ते एनालिसिस कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पाँच अगस्त की एक्सपायरी का डेटा निकाल दूंगा और यहाँ पे एक नया जिसको कह लीजिए तेईस सितंबर की जो एक्सपायरी है उसका डेटा यहाँ पे आ जाएगा। तो बेसिकली हमें किसी भी समय रोलिंग बेसिस पे पिछली सात एक्सपायरी का डेटा चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, आप लॉजिक को समझिए, हमें केवल लॉजिक से मतलब है। आप लॉजिक समझ जाएंगे तो आपको किसी भी स्ट्रेटेजी को समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों यहाँ पे लॉजिक ये है कि हम पिछली सात एक्सपायरी में फाइंड आउट करते हैं कि मार्केट की क्या रेंज थी। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं कि पाँच अगस्त की जो एक्सपायरी थी, तो ये रेंज हम कैसे फाइंड आउट करते हैं कि मार्केट ओपन कितने पे हुई। तो यहाँ पे जो रेंज हम फाइंड आउट करते हैं, यहाँ एक सबसे बड़ी गलती जो बहुत सारे ट्रेडर्स करते हैं वो प्रीवियस डे क्लोजिंग जो होता है, प्रीवियस डे क्लोजिंग जो आपका नंबर होता है उसको रेफरेंस मान के चलते हैं, वो रेफरेंस डेटा मान के चलते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो ओपन है उस दिन मार्केट कितने लेवल पे ओपन हुई, किस लेवल पे ओपन हुई, बेसिकली इससे हमें पता क्या चलता है कि यहाँ पे मार्केट ने जो पिछले दिन का जो भी मतलब उतार या चढ़ाव है पिछले दिन के मुकाबले उसको एडजस्ट कर लिया है। तो यहाँ मार्केट ओपन किस लेवल पे हुई, बेसिकली वो हमारा रेफरेंस पॉइंट है। तो यहाँ पिछली सात एक्सपायरी में आप देखेंगे कि ये ओपनिंग थी मार्केट की। अब दिन के दौरान मार्केट ऊपर नीचे जाती रहती है तो हमें उससे कोई मतलब नहीं, हमें ये देखना है कि क्लोजिंग कहाँ पे हुई। तो दोस्तों ये क्लोजिंग का डेटा है, तो यहाँ पे एक सिंपल सी हमें कैलकुलेशन करनी है, हमें परसेंटेज चेंज निकालना है, मतलब जो क्लोजिंग हुई वो ओपन के मुकाबले कितना यहाँ पे परसेंटेज चेंज हुआ। तो दोस्तों इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है, आप अगर बिल्कुल सिंपली इसको करना चाहें तो आप क्लोजिंग को माइनस कर दीजिए ओपन से और इसको इस नंबर को जो डिफरेंस है इसको डिवाइड कर दीजिए ओपन से और ये परसेंटेज जिसको कह लीजिए टर्म्स में आपका नंबर आ जाएगा। तो ये कैलकुलेशन मैंने यहाँ पे की हुई है। तो जब आप ये कैलकुलेशन कर लेंगे तो आपके पास पिछली सात एक्सपायरी का डेटा यहाँ पे अवेलेबल है। तो दोस्तों अब यहाँ पे हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सी एक्सपायरी में सबसे ज़्यादा मूव हुआ था पिछली सात बार के मुकाबले या सात बार का कंपैरिजन अगर हम करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो दो सितंबर की एक्सपायरी थी वहाँ पे जो मूवमेंट है वो 0.81% थी। नॉर्मली दोस्तों अगर आप मार्केट में कोई भी न्यूज़ नहीं है, इवेंट नहीं है या कोई मेजर ट्रिगर नहीं है, नॉर्मली आप ये देखेंगे कि ये नंबर हमेशा एक परसेंट से कम ही रहता है। तो यहाँ पे ये जो एनालिसिस मैं करता हूँ, मेरा ऑटोमेटेड एनालिसिस है, मैंने आपको केवल यहाँ पे दिखाने के लिए एक्सेल शीट बनाई है, तो लेकिन मेरा एनालिसिस जो है वो ऑटोमेटेड है, तो ये डेटा एक क्लिक करते ही मुझे अपनी स्क्रीन पे दिख जाता है। तो मैं यहाँ पे जब भी ये डेटा देखता हूँ तो नॉर्मली ये डेटा जिसको कह लीजिए मोर देन 95% टाइम्स एक परसेंट से कम ही रहता है। लेकिन हम यहाँ पे फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम अपना प्रॉफिट यहाँ पे किस तरीके से मैक्सिमाइज करें। तो यहाँ पे ये नंबर इस समय हाईएस्ट देखना है, इन सातों डेटा पॉइंट्स में हमें हाईएस्ट देखना है। तो ये नंबर हमें इस समय पॉइंट एट वन दिख रहा है। अब मैं यहाँ पे एक चीज़ क्लैरिफाई करना चाहूँगा, हाईएस्ट का मतलब ये नहीं कि पॉजिटिव। अगर मान लीजिए ये 18 अगस्त का जो डेटा है minus zero point seven four percent, अगर ये minus zero point nine zero percent होता तो हम इस नंबर को कैलकुलेट करते। हमें प्लस माइनस से मतलब नहीं है, हमें यहाँ पे देखना है हाईएस्ट फिगर कौन सा दिख रहा है हमें यहाँ पे। तो यहाँ पे हमें हाईएस्ट फिगर पॉइंट नाइन परसेंट दिख रहा होता, लेकिन इस समय हमें हाईएस्ट पॉइंट एट वन परसेंट दिख रहा है। तो हमें प्लस माइनस नहीं लेना, हमें केवल वो एब्सोल्यूट नंबर चाहिए पॉइंट नाइन जीरो परसेंट या पॉइंट एट वन परसेंट। तो यहाँ पे अब हम पॉइंट एट वन परसेंट लेके चलेंगे। तो दोस्तों अब एग्जाम्पल ले लेते हैं। यहाँ पे अगर मान लीजिए मार्केट 17,550 पे ओपन होती है तो दोस्तों यहाँ पे आपकी रेंज क्या होगी, मतलब जो पिछला सात दिन का हिस्टोरिकल डेटा है उसके बेसिस पे आपकी रेंज 142 पॉइंट्स की होगी। तो ये 142 कहाँ से आया, 142 आया ये जो पॉइंट एट वन जो कि हाईएस्ट नंबर है। तो दोस्तों यहाँ पे आप अपने फॉर्मूला बार में देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने 17,550 को मल्टीप्लाई किया है पॉइंट एट वन परसेंट से, तो ये 142 यहाँ पे हमें देखने को मिला। तो दोस्तों यहाँ पे अब हमें मार्केट का उस दिन हाई क्या हो सकता है, लो क्या हो सकता है, तो यहाँ पे 142 को 1750 550 सॉरी 17550 में ऐड कर दिया तो 17692 हाई हो सकता है, और 142 को 17550 में माइनस कर दिया तो 17408 जो है लो हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप ओटीएम राइटिंग करते हैं तो यहाँ पे हम रेंज हमने फाइंड आउट कर ली, हमने वॉलेटिलिटी परसेंटेज फाइंड आउट कर ली कि मैक्सिमम पॉइंट एट वन परसेंट हो सकती है। तो यहाँ पे अगर हम जो 17,700 का अगर सीई राइट करते हैं या 17,400 का पीई राइट करते हैं, प्रोवाइडेड कि मार्केट इसी रेंज के अंदर रहती है, तो ये जो ऑप्शंस हैं ये वर्थलेस एक्सपायर हो जाएंगी। तो मैं आपको यहाँ पे ऑप्शन चेन की सहायता से भी बता देता हूँ। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं, मान लीजिए मार्केट 17,550 पे ओपन हुई, तो यहाँ पे 17,700 का जो सीई है वो और 17,400 का जो पीई है वो वर्थलेस एक्सपायर होने की बहुत ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी है। तो अगर आप ओटीएम में ऑप्शन राइट करते हैं तो आपने यहाँ पे वॉलेटिलिटी फाइंड आउट कर ली, रेंज फाइंड आउट कर ली, और अगर आपको रेंज पता लग जाए, वॉलेटिलिटी सिंपल लॉजिक के द्वारा पता लग जाए, तो वहां पे आप बहुत आसानी से ऑप्शन राइटिंग कर सकते हैं ओटीएम। और आपको यहाँ पे फार जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप जितना नज़दीक जिसको ऑप्शन को राइट करेंगे आपको उतना ज़्यादा बेनिफिट होगा और आपको ये रेंज जो है मार्केट के ओपन होते ही मिल जाएगी। ये सबसे बड़ा एडवांटेज है, ये सबसे बड़ा फ़ायदा है कि मार्केट ओपन होते ही आपको ये रेंज मिल गई, आपको वेट करने की आवश्यकता नहीं है कि अब मेरा डेटा पॉइंट कब कंप्लीट होगा या मेरा डेटा एनालिसिस कब कंप्लीट होगा। तो दोस्तों ये थी सिंपल लॉजिक के ऊपर आधारित ऑप्शन राइटिंग फार ओटीएम या ओटीएम। ये फार तो नहीं है, बेसिकली नियर एटीएम है। एटीएम में आपका व्यू जो है डायरेक्शनल होता है, लेकिन यहाँ ओटीएम में आपका व्यू नॉन डायरेक्शनल होता है। लेकिन फिर भी अगर आपका कुछ बायस है कि मार्केट ऊपर जा सकती है, नीचे जा सकती है, तो अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे पी या सी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर मान लीजिए मुझे लगता है कि नहीं मार्केट ऊपर जा सकती है, तो मैं 17,400 का पी राइट करना प्रेफर करूंगा, और अगर मुझे लगता है कि मार्केट नीचे जा सकती है तो मैं 17,700 का सी प्रेफर करूंगा। तो थोड़ा बहुत जो आपका एनालिसिस के बेसिस पे आपका कंक्लूजन है उसके बेसिस पे आप इन दोनों में से 17,400 पीई और 17,700 पीई में से अपना ट्रेड जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये सिंपल और लॉजिक पे आधारित स्ट्रेटजी आपको ज़रूर पसंद आएगी और ये स्ट्रेटजी आपको पेड प्रोग्राम्स में भी सिखाई जाती है। तो यहाँ पे मैंने आपको ये फ्री में सिखाने की कोशिश करी और ये काफ़ी पॉपुलर स्ट्रेटजी होती है प्रोफेशनल ट्रेडर्स की, तो ये यहाँ पे आपको फ्री में देखने को मिली। तो दोस्तों एक और मैं आपको डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, कोई भी स्ट्रेटजी हो इस दुनिया में कोई भी होली ग्रेल नहीं होता। यहाँ पे मैंने अपनी वेबसाइट पे Option Chain Indicator वाले पेज पे एक डेटा आपके साथ शेयर किया हुआ है, जहां पे आपका जेपी मॉर्गन चेज का एक पेपर था जो रिलीज हुआ था, उसका लिंक भी यहाँ पे दिया गया है। वहां पे उन्होंने बताया है कि उनके 260 में से जो एक डेज ही प्रॉफिटेबल थे ट्रेडिंग में। उनका विनिंग रेट 60% था, लेकिन इसके बावजूद वो हाईली प्रॉफिटेबल थे। काफ़ी इंटरेस्टिंग केस स्टडी है, इसको ज़रूर पढ़िएगा। तो यहाँ पे विनिंग रेट इंपॉर्टेंट होता है, कोई भी स्ट्रेटेजी होली ग्रेल नहीं होती, वो 10 में से हो सकता है 1 2 3 बार फेल भी हो जाए, लेकिन यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं कि जेपी मॉर्गन चेस जिनका विनिंग रेट 60% है और केवल वो 151 दिन 260 दिन में से प्रॉफिटेबल थे, इसके बावजूद वो नेट बेसिस पे हाईली प्रॉफिटेबल है। तो सीखने के लिए काफ़ी कुछ यहाँ पे मिलता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। अगर आप आने वाले समय में इसी तरह जानकारी से भरपूर और ज्ञानवर्धक वीडियोस देखना चाहते हैं, चैनल को ज़रूर Subscribe करिए। Subscribe के ऑप्शन इस समय आपकी स्क्रीन पे विजिबल है। आप नीचे दिखाए गए लाल रंग के Subscribe बटन को भी दबा सकते हैं। उसके साथ दिखाए गए बेल आइकन को Click करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन तुरंत आपको अपनी ऐप या ईमेल के ऊपर मिल जाए। दोस्तों इस वीडियो का एक डिस्क्लेमर भी है जो कि आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा होगा। ये वीडियो मैंने सिर्फ एक एजुकेशन, Learning और इन्फॉर्मेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया था। यहाँ पे मेरी आपको कोई सजेशन, सलाह या राय नहीं है कि आप किसी भी स्टॉक इंडेक्स में बाय, सेल या होल्ड की पोजीशन बनाएं। किसी भी निवेश या ट्रेड से पहले अपने फाइनेंशियल प्लानर या इन्वेस्टमेंट एडवाइजर की सलाह ज़रूर ले लें। तो दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, एक नई सीख के साथ, एक नई Learning के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें।